Hello friends, welcome to the Success Kendra. Friends, आज की इस वीडियो में हम सबसे चर्चित और सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक corona virus पर बीस प्लस इम्पोर्टेंट प्रश्नों को कवर करेंगे। फ्रेंड्स, ये वीडियो कंप्लीट नॉलेजेबल वीडियो है और काफ़ी इम्पोर्टेंट भी है। आपको ये वीडियो पूरा ज़रूर देखना चाहिए। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आपको अगली वीडियो का नोटिफिकेशन लगातार मिलता रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये बीस महत्वपूर्ण प्रश्न। फ्रेंड्स, आज का पहला प्रश्न ध्यान से देखिएगा। पहला प्रश्न है कि कोरोना वायरस का नाम किस भाषा से लिया गया है। फ्रेंड्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ये लिया गया है लैटिन भाषा से। ध्यान रखिएगा, कोरोना का नाम लैटिन भाषा से लिया गया है और कोरोना का अर्थ होता है मुकुट। याद रखिएगा, क्या अर्थ होता है इसका? मुकुट होता है, जिसको अंग्रेजी में क्राउन कहते हैं। तो ध्यान रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। दूसरा प्रश्न देखिएगा, कोरोना का शाब्दिक अर्थ क्या होता है। तो फ्रेंड, अभी मैंने बताया कि कोरोना का शाब्दिक अर्थ होता है मुकुट, और ध्यान रखिएगा ये किस भाषा से लिया गया है, ये लैटिन भाषा से लिया गया है। आइए तीसरा प्रश्न देखते हैं। तीसरा प्रश्न है, वैज्ञानिकों ने खतरनाक कोरोना वायरस को क्या नाम दिया है। तो इसका करेक्ट आंसर है option A SARS C O V two, जिसका फुल फॉर्म होता है severe acute respiratory syndrome related corona virus. काफ़ी महत्वपूर्ण है, इसका फुल फॉर्म आप जरूर याद रखिएगा और साथ ही साथ इसका नाम भी आपको याद रखना है, S A R C S C O V two. ठीक है फ्रेंड्स, चलिए चौथा प्रश्न लेते हैं। चौथा प्रश्न है कि SARS C O V nineteen जो कि कोरोना वायरस का नाम है, किस प्रकार का वायरस है। तो फ्रेंड्स, ये भी प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इसका सही आंसर होगा option A R N A. R N A का फुल फॉर्म होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड। तो याद रखिएगा, कोरोना वायरस किस प्रकार का वायरस है, आर एन ए वायरस है। और ये प्रश्न आपके बायोलॉजी के सेक्शन में जरूर पूछे जाएंगे। पाँच नंबर है, नोवेल कोरोना वायरस से होने वाली बीमारी को क्या नाम दिया गया है। तो फ्रेंड, नोवेल कोरोना वायरस से होने वाली बीमारी को नाम दिया गया है कोविड नाइन्टीन। कोविड नाइन्टीन का फुल फॉर्म होता है, सी ओ से देखिएगा बना है कोरोना, we आई से बना है वायरस और डी से बना है डिजीज। तो आप ये ज़रूर याद रखिएगा। और इसका नाइनटीन नाम इसलिए दिया गया है क्योंकि यह बीमारी दो हज़ार उन्नीस में शुरू हुई थी। और कहाँ से शुरू हुई थी? तो चीन के वुहान प्रांत से। ये याद रखिएगा, कहाँ से हुई थी? चीन की वुहान प्रांत से। छठा प्रश्न है, कोविड नाइन्टीन बीमारी से मानव शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है। तो फ्रेंड, ये भी प्रश्न काफ़ी महत्वपूर्ण है और ये निश्चित रूप से जितने भी प्रश्न मैं इस वीडियो में लिया हूँ ये आपके आने वाले एग्जाम्स में अवश्य ही देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड, कोविड नाइन्टीन बीमारी से मानव शरीर का फेफड़ा प्रभावित होता है। अभी हमने बताया कि यह एक श्वसन संबंधी बीमारी है, यानी रेस्पिरेटरी डिजीज़ है। तो सीधी सी बात है, इससे कौन सा अंग प्रभावित होगा? फेफड़ा प्रभावित होगा।
सात नंबर देखिएगा, सात नंबर है कोविड नाइन्टीन के टेस्ट को क्या नाम दिया गया है? ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है फ्रेंड। तो ये नाम दिया गया है R R T P C R. और फ्रेंड इसका फुल फॉर्म देखिएगा क्या होता है, real time reverse transcription polymerase chain reaction. तो आप फुल फॉर्म कहीं नोट कर लीजिए ताकि आपको बार बार वीडियो देखने की ज़रूरत ना पड़े। और फ्रेंड्स वीडियो पसंद आ रही हो तो इसे लाइक करें और दोस्तों के साथ इसे शेयर ज़रूर करें। आठ नंबर देखिएगा, कोविड नाइन्टीन को किस वैश्विक संगठन ने महामारी घोषित किया है? तो फ्रेंड ये किया है डब्ल्यू एच ओ ने, यानी वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने, जिसको हिंदी में विश्व स्वास्थ्य संगठन कहा जाता है। इसकी स्थापना सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को हुई थी, याद रखिएगा। और इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जेनेवा में है। नौ नंबर देखिए, कोविड नाइन्टीन से संक्रमित होने वाले लोगों में से कौन सा लक्षण पाया जाता है? तो फ्रेंड ये जो लक्षण पाया जाता है ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर इस तरह के लक्षण आपके आसपास के व्यक्ति हो या आपके किसी परिवार के सदस्य को दिखता है तो तुरंत आप डॉक्टर को संपर्क करें। तो फ्रेंड ये लक्षण है खांसी, बुखार, सांस लेने में परेशानी और बहती नाक, यानी उपर्युक्त सभी जो है इसका सही जवाब होगा। दस नंबर है, सोलह मार्च दो हज़ार बीस को किस देश ने कोविड नाइन्टीन के टीके का मूल्यांकन करने वाला पहला मानव परीक्षण शुरू किया है? तो ये किया है अमेरिका, यानी ऑप्शन डी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। ध्यान रखिएगा, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। ग्यारह नंबर है कि चौबीस मार्च दो हज़ार बीस से कोरोना के खतरे से निपटने के लिए देश को कितने दिनों तक लॉकडाउन किया गया है? तो फ्रेंड चौबीस मार्च वाला आपने प्रधानमंत्री का भाषण सुना होगा, जिन्होंने शाम आठ बजे उन्होंने देश को इक्कीस दिनों तक लॉकडाउन करने की घोषणा की है। और फ्रेंड ये काफ़ी अच्छा निर्णय है क्योंकि कोरोना से संक्रमित व्यक्तियों के लक्षण करीब करीब पंद्रह दिनों में पता चलते हैं, ठीक है। तो इतने दिनों में ये कितने लोगों को संक्रमित कर देते, बहुत ढेर सारे लोगों को, इसीलिए यह फैसला लिया गया है। बारह नंबर देखिएगा, चौबीस मार्च दो हज़ार बीस को प्रधानमंत्री ने कोरोना के खतरे से निपटने के लिए कितनी राशि का प्रावधान किया है? तो ये क्या है, पंद्रह हज़ार करोड़ रुपये का, यानी ऑप्शन ए जो है इसका करेक्ट आंसर होगा। तेरह नंबर देखिएगा, SAARC COVID nineteen emergency fund में भारत ने कितनी राशि देने की घोषणा की है? तो फ्रेंड यहाँ सार्क की बात आई है तो सार्क का फुल फॉर्म जान लीजिए। इसका फुल फॉर्म होता है the South Asian Association for Regional Cooperation. Hindi में इसको दक्षिण एशियाई क्षेत्रीय सहयोग संघ कहते हैं और इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचासी में हुआ था। और इसका मुख्यालय कहाँ है? उसका मुख्यालय काठमांडू नेपाल में है। काठमांडू नेपाल की राजधानी है। और इसमें टोटल आठ देश सदस्य हैं। ये देश हैं भारत, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, श्रीलंका, मालदीव और अफगानिस्तान। तो आप ये ज़रूर याद रखिएगा। और SAARC COVID nineteen emergency fund में भारत ने दस मिलियन डॉलर देने की घोषणा की है।
चौदह नंबर देखिएगा, किस वैश्विक संगठन ने कोविड नाइन्टीन के लिए कोविड एक्शन प्लेटफॉर्म लॉन्च किया है? तो फ्रेंड ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ध्यान रखिएगा। कोविड एक्शन प्लेटफॉर्म ये लॉन्च किया है डब्ल्यू ई एफ ने। डब्ल्यू ई एफ का फुल फॉर्म होता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम, यानी विश्व आर्थिक मंच। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी, याद रखिएगा। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? स्विट्जरलैंड के कोलोग्नी में है। पंद्रह नंबर देखिए, कोरोना वायरस के कारण किस दिन देश में जनता कर्फ्यू लगाया गया था? तो फ्रेंड प्रधानमंत्री के आह्वान पे पूरे देश में बाईस मार्च दो हज़ार बीस को जनता कर्फ्यू लगाया गया था और लोगों ने बखूबी इसका पालन भी किया था। तो ऑप्शन सी जो है इसका करेक्ट आंसर होगा, बाईस मार्च दो हज़ार बीस। सोलह नंबर है कि U N C T A D यानी अंकटाड ने हाल ही में वैश्विक अर्थव्यवस्था कोविड नाइन्टीन के प्रभाव पर एक रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के अनुसार भारत प्रभावित अर्थव्यवस्थाओं की सूची में किस स्थान पर है? तो friend U N C T A D का फुल फॉर्म जान लीजिए। इसका फुल फॉर्म होता है United Nations Conference on Trade and Development. इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर स्विट्जरलैंड के जेनेवा में है। और फ्रेंड इसका सही आंसर हो जाएगा इस प्रश्न का ऑप्शन डी दसवीं, यानी भारत प्रभावित अर्थव्यवस्था की सूची में दसवीं स्थान पर आ गया है। सत्रह नंबर देखिएगा, कोरोना वायरस को महामारी घोषित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन बना? तो ये बना हरियाणा, यानी ऑप्शन सी जो है इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। फ्रेंड्स वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इससे आपके जो दोस्त हैं उसकी भी मदद हो जाएगी। और ये ऐसा टॉपिक है जो आने वाले आपके सभी एग्जाम्स में यहाँ से निश्चित रूप से प्रश्न देखने को मिलेंगे ही। आइए अठारह नंबर देखते हैं। अठारह नंबर है कि भारत में कोरोना वायरस अलर्ट सेवा के लिए किस सोशल मीडिया ने स्वास्थ्य मंत्रालय और माई जी ओ वी के साथ भागीदारी की है? तो फ्रेंड्स स्वास्थ्य मंत्रालय और माई जी ओ वी के साथ व्हाट्सएप ने साझेदारी की है, याद रखिएगा। और व्हाट्सएप व्हाट्सएप ने इनके साथ मिलकर व्हाट्सएप बूट एक फीचर जारी किया है, तो आप ये ज़रूर ध्यान रखिएगा, व्हाट्सएप बूट। उन्नीस नंबर है, कोरोना वायरस से बचने और रोकथाम के लिए गूगल ने कौन सा वेबसाइट लॉन्च किया है? तो फ्रेंड गूगल ने कौन सा वेबसाइट लॉन्च किया है? ये किया है Google dot com slash COVID nineteen, यानी ऑप्शन ए जो है इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। फ्रेंड्स ये जितने भी वेबसाइट हैं, हेल्पलाइन नंबर हैं, जितने भी आपको सावधानियां बताई गई हैं, निर्देश बताए गए हैं, आप इनको ज़रूर ध्यान में रखिएगा। आइए बीस नंबर प्रश्न देखते हैं। बीस नंबर प्रश्न है कि कोरोना वायरस के मद्देनज़र स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी हेल्पलाइन नंबर क्या है?
तो फ्रेंड, ये जो नंबर है अपने परिवार वालों के पास, अपने मित्रों के पास इसको ज़रूर शेयर करें। और ये कैसे शेयर करेंगे, आप इसको नोट डाउन कीजिए या फिर इस वीडियो के माध्यम से आप उनके पास पहुंचा सकते हैं। तो वीडियो को भी आप शेयर कर सकते हैं। जो पढ़ने वाले आपके दोस्त हैं, जो गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उनके पास आप इस वीडियो को शेयर करें और जो आपके परिवार के सदस्य हैं उनको आप इस नंबर को शेयर कर दें। तो फ्रेंड्स, दो नंबर जारी किया गया है, एक हज़ार पचहत्तर और प्लस नाइन वन ये कोड है, ये भी कोड है two three nine seven eight zero four six, ये दो नंबर लॉन्च किया गया है, तो ज़रूर ध्यान रखिएगा। वैज्ञानिकों ने खतरनाक कोरोना वायरस को क्या नाम दिया है? फ्रेंड्स, इस प्रश्न का आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में देकर ज़रूर बताइएगा। अगर आपने वीडियो को ध्यान से देखा है तो काफ़ी आसानी से इसका आंसर आप दे पाएंगे। फ्रेंड्स, मुझे पूरी उम्मीद है कि वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई है। अगर पसंद आई है वीडियो तो इसे लाइक करें और दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें। और फ्रेंड्स, अगर आप इसी तरह का वीडियो चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.